हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम Compass Surveying को रिवाइज करने जा रहे हैं। स्टार्टिंग के दो चैप्टर हमने ऑलरेडी रिवाइज कर लिए हैं, तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। जैसा कि यहाँ पे Compass Surveying है, Compass Surveying का यूज़ हम Traversing में करते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा Traversing के बारे में देखते हैं क्या होता है। Traversing में हम लोग क्या करते हैं कि लीनियर और एंगुलर मेजरमेंट दोनों टाइप का मेजरमेंट करते हैं। और इसमें क्या होता है कि हम चेक लाइन या फिर प्रूफ लाइन का यूज़ नहीं करते हैं एक्यूरेसी डिटरमाइन करने के लिए। Traversing में हम मेथड ऑफ एडजस्टमेंट से एक्यूरेसी को चेक करते हैं। दो टाइप के ट्रेवर्स होते हैं, एक क्लोज ट्रेवर्स, एक Open Traverse. जब हमको स्टार्ट पॉइंट नोन होता है, एंड पॉइंट नोन होता है, तो हम उसको क्लोज ट्रेवर्स बोलते हैं। जब स्टार्ट पॉइंट नोन होता है लेकिन एंड पॉइंट नोन नहीं होता है, तब हम उसको Open Traverse बोलते हैं। और Open Traverse का जो एक्यूरेसी होता है, यानी Open Traverse को जो हम चेक करते हैं, कौन से मेथड से चेक करते हैं, मेथड ऑफ कॉर्ड से या फिर एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेशन से इसको चेक करते हैं। तो यहाँ पे देखिए कि जैसे कि हम Compass Surveying को देख रहे हैं, एंगुलर मेजरमेंट का इसमें यूज़ किया जाता है। तो जो एंगल है हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, वो एक दूसरे से रिलेटिव भी हो सकता है या फिर relative to some fixed point भी हो सकता है। तो ये जो relative to some fixed reference के बेसिस पे हम इसको डिफरेंट डिफरेंट टाइप में कैटेगराइज करते हैं, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पे होता है ट्रू मेरिडियन। ट्रू मेरिडियन क्या होता है कि जब हम नॉर्थ और साउथ पोल को जब ज्वाइन करते हैं तो जो रेफरेंस लाइन बनता है उसको हम क्या बोल देते हैं, ट्रू मेरिडियन बोलते हैं। जैसे ये हमारा नॉर्थ है, ये हमारा साउथ, इसको ज्वाइन करने से जो हमारा रेफरेंस लाइन बन रहा है ये हमारा ट्रू मेरिडियन है। और ये क्या होता है, टाइम के साथ चेंज नहीं होता है और इसको हम एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेशन की हेल्प से डिटरमाइन करते हैं, ठीक है। और मैग्नेटिक मेरिडियन क्या होता है कि जो हमारा फ्रीली सस्पेंडेड निडल होता है या फिर बार रहता है जो डायरेक्शन शो करता है, उसके रिस्पेक्ट में जो हमको रेफरेंस लाइन मिलता है वो हमारा मैग्नेटिक मेरिडियन होता है, जिसके रिस्पेक्ट में हम यहाँ पे एंगल को कैलकुलेट करते हैं। लेकिन ये क्या होता है कि टाइम के साथ चेंज होता है। तीसरा होता है हमारा ग्रिड मेरिडियन। ग्रिड मेरिडियन भी एक तरह का ट्रू मेरिडियन ही है। इसका यूज हम एज ए रेफरेंस यूज करते हैं। जैसे कि हम किसी भी कंट्री का survey कर रहे हैं तो फिर हम ग्रिड मेरिडियन का यूज करेंगे। ये क्या होता है कि एक तरह का ट्रू मेरिडियन ही है जो कि सेंटर प्लेस से पास होता है। जैसे कि हमारा जो इंडिया का जो ग्रिड मेरिडियन है वो 82 डिग्री 5 मिनट से पास होता है ईस्ट से इलाहाबाद से, ठीक है। और फोर्थ है हमारा आर्बिट्री मेरिडियन, तो ये किसी भी डायरेक्शन में लिया जा सकता है। तो देखिए यहाँ पे हमने रेफरेंसेस के बारे में पढ़ा, ठीक है, चार डिफरेंट टाइप के रेफरेंसेस। अब यहाँ पे एंगल, तो रेफरेंस के रिस्पेक्ट में जो हम लोग एंगल बनाएंगे तो वो कैसे हम क्या क्या इसके टाइप होते हैं। पहला होता है ट्रू बियरिंग। जब इसके बारे में देखेंगे आगे, ट्रू बियरिंग होता है, मैग्नेटिक बियरिंग होता है, ग्रिड बियरिंग होता है, आर्बिट्री बियरिंग होता है। तो ये देखिए जो हॉरिजॉन्टल एंगल जो बनता है हमारा ट्रू मेरिडियन से, वो हमारा ट्रू बियरिंग कहलाएगा। और मैग्नेटिक मेरिडियन से जो हॉरिजॉन्टल एंगल बनेगा वो हमारा क्या कहलाएगा, मैग्नेटिक बियरिंग कहलाएगा। ग्रिड मेरिडियन से जो हॉरिजॉन्टल एंगल बनेगा वो ग्रिड बियरिंग कहलाएगा। आर्बिट्री मेरिडियन से जो हॉरिजॉन्टल एंगल बनेगा उसको आर्बिट्री बियरिंग बोलेंगे। तो उस एंगल को बस हमने नाम दे दिया है।
अब यहाँ पे देखिए कि जो हमारा ट्रू बियरिंग होता है और मैग्नेटिक बियरिंग होता है उसमें से हम किसको प्रीफर करते हैं survey वर्क में, तो हम ट्रू बियरिंग को यहाँ प्रीफर करते हैं as compare to magnetic bearing, क्योंकि मैग्नेटिक बियरिंग चेंज होता रहता है, वो कांस्टेंट नहीं है। ठीक, अब इसके बाद देखिए कि यहाँ पे टाइप ऑफ बियरिंग तो हमने ऑलरेडी देख लिया है, ट्रू बियरिंग, मैग्नेटिक बियरिंग, लेकिन इसके बारे में थोड़ा डिटेल में देखते हैं। ट्रू बियरिंग जो होता है हम True North से कैलकुलेट करते हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, और ये टाइम के साथ चेंज नहीं होता है, और इसको एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेशन से डिटरमाइन करते हैं। और ये जो होता है हॉरिजॉन्टल एंगल होता है ट्रू मेरिडियन और लाइन के बीच। यहाँ पे देखिए कि ये हमारा क्या था, ट्रू मेरिडियन था, ठीक है। तो इससे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जो हम एंगल बनाएंगे ये हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे ट्रू बियरिंग हो जाएगा। इसी प्रकार से मैग्नेटिक बियरिंग बनेगा जो कि Magnetic North से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लिया जाएगा। Magnetic North जो है हम कैसे डिटरमाइन करते थे, मैग्नेट नीडल से या फिर क्या बोलते जो बार है जो उसके रिस्पेक्ट में हम क्या करते थे कि यहाँ पर रेफरेंस लाइन निकालते थे जो कि हमारा मैग्नेटिक मेरिडियन होता था, और उससे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जो एंगल बनेगा, ठीक है, Magnetic North से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। और ये क्या होता है कि टाइम के साथ चेंज होगा, और इसके दो टाइप होते हैं, क्या इसको कैसे डिटरमाइन करते हैं, प्रिज्मेटिक कंपास से डिटरमाइन कर सकते हैं या फिर सर्वेयर कंपास इसको डिटरमाइन कर सकते हैं, ठीक है। और ये एंगल होता है मैग्नेटिक मेरिडियन और लाइन के बीच का। अब मैग्नेटिक मेरिडियन जैसे कि यहाँ पे हमने देखा कि प्रिज्मेटिक कंपास और सर्वेयर कंपास की हेल्प से हम लोग इसको डिटरमाइन करते हैं। तो यहाँ पे देखिए कि जब हम इसको प्रिज्मेटिक कंपास की हेल्प से डिटरमाइन करते हैं मैग्नेटिक मेरिडियन को, इसको तो हम होल सर्कल बियरिंग बोलते हैं। जब इसको हम सर्वेयर कंपास की हेल्प से डिटरमाइन करते हैं तो इसको हम रिड्यूस बियरिंग बोलते हैं। तो इसी के बारे में देखते हैं थोड़ा। तो यहाँ पे देखिए कि होल सर्कल बियरिंग और रिड्यूस बियरिंग क्या होता है। तो ये होता है हॉरिजॉन्टल एंगल होता है नॉर्थ से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, और ये 0 से 360 डिग्री का हो सकता है। प्रिज्मेटिक कंपास की हेल्प से इसको डिटरमाइन करते हैं और इसको हम एजीमुथ भी बोलते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप डायग्राम में कि यहाँ पे नॉर्थ से हम यहाँ पे एंगल मेजर कर रहे हैं। ये अगर हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट में है तो ये हमारा थीटा 1 हो जाएगा, सेकंड क्वाड्रेंट में लाइन है तो ये हमारा थीटा 2 बनाएगा, थर्ड क्वाड्रेंट में अगर हमारा लाइन प्रेजेंट है तो यहाँ पे ये थीटा 3 एंगल बनेगा, अगर फोर्थ क्वाड्रेंट में यहाँ पे लाइन हमारा प्रेजेंट है तो ये थीटा 4 एंगल बनेगा। तो इस तरह से हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में 0 से 360 के बीच में हमारा एंगल हो सकता है with respect to north. Similarly यहाँ पे हम देखते हैं यहाँ पे रिड्यूस बियरिंग क्या होता है। ये एक्यूट एंगल होता है हमारा, ये भी हॉरिजॉन्टल एंगल होता है जो कि हम नॉर्थ या फिर साउथ किसी के भी रेफरेंस में हम यहाँ पे बना सकते हैं। और ये जो एंगल होता है हमारा 0 से 90 डिग्री का होता है और ये हम सर्वेयर कंपास की मदद से डिटरमाइन करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कि ये नॉर्थ साउथ है तो हम किसी की नॉर्थ से भी कर सकते हैं, साउथ से भी कर सकते हैं। जैसे थीटा 1 और थीटा 4, ये हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट में है तो ये हमारा क्लॉकवाइज में है, ये एंटी क्लॉकवाइज में है। ये हमारा क्या है, क्लॉकवाइज में है, ये क्या है, एंटी क्लॉकवाइज में है, थीटा 2 और थीटा 3। तो इसको नॉर्थ और साउथ के रिस्पेक्ट में हम लोग बनाते हैं और ये क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज कुछ भी हो सकता है और ये एक्यूट एंगल होता है। तो इस तरह से हमने समझा reduce bearing and whole circle bearing. अब यहाँ पे कुछ स्पेशल केसेस हैं, जैसे कि ये है हमारा, तो ये जो है हमारा नॉर्थ है और ये साउथ है, तो जो 0 डिग्री नॉर्थ होता है उसको हम ड्यू नॉर्थ बोलते हैं और 0 डिग्री साउथ जो होता है इसको क्या बोलते हैं, ड्यू साउथ बोलते हैं, ठीक है। और ये जो लाइन है ये हमारा क्या हो जाएगा, नॉर्थ से 90 डिग्री पे है, वेस्ट की डायरेक्शन में है, तो नॉर्थ 90 डिग्री वेस्ट लिख देंगे। साउथ से 90 डिग्री में है, वेस्ट के डायरेक्शन में है, तो साउथ 90 डिग्री वेस्ट लिख देंगे। तो ये हमारा क्या कहलाएगा, यहाँ पे ड्यू वेस्ट कहलाएगा, ठीक है। North 90 degree west, south 90 degree west. और ये दोनों जो है north 90 degree east, south 90 degree east हमारा क्या कहलाएगा, ड्यू ईस्ट कहलाएगा। अब यहाँ पे समझते हैं फोर बियरिंग और बैक बियरिंग को क्या होता है। ये जो दो टर्म है, जैसे कि हम फोर बियरिंग क्या को बोलते हैं, जब हम in the direction of progress of work जब हम कोई भी एंगल को मेजर करते हैं तो यह हमारा क्या कहलाता है, फोर बियरिंग कहलाता है, ठीक है। और in the direction of opposite to the progress of the work जब हम एंगल को मेजर करते हैं तो यह हमारा क्या कहलाता है, बैक बियरिंग कहलाता है। जैसे कि हम यहाँ पे ए से बी की तरफ अगर देख रहे हैं कि प्रोग्रेस ऑफ वर्क हमारा हो रहा है, तो in the direction of progress of work हम देखेंगे तो यहाँ पे ए पे जो एंगल बनेगा ये थीटा 1 है, ये हमारा फोर बियरिंग बन जाएगा, ठीक है। बट यहाँ पे लाइन ए बी के लिए हम बैक बियरिंग कैसे निकालेंगे, तो बी से ए हम यहाँ पे देखेंगे तो बी पे जो एंगल बन रहा है, बी से ए क्या हो जाएगा, opposite to the direction of progress of work, तो ये हमारा बैक बियरिंग होगा। तो बी पे जो एंगल बन रहा है वो क्या होगा, थीटा 2। तो लाइन ए बी के लिए हम फोर बियरिंग देखेंगे तो ए पे एंगल देखेंगे फोर बियरिंग के लिए, ठीक है, तो थीटा 1 बनेगा। और बैक बियरिंग की बात करेंगे तो बी पे एंगल देखेंगे, ठीक है, बी पे एंगल देख रहे हैं मतलब थीटा 2, तो यहाँ पे बैक बियरिंग में थीटा 2 बन जाएगा। सिमिलरली हम बी ए की बात करें, बी ए में हम कैसे जा रहे हैं, बी से ए हमारा लाइन जा रहा है, ठीक है, तो बी पे एंगल देखेंगे तो वो हमारा फोर बियरिंग बनेगा जो कि थीटा 2 हो जाएगा। और यहाँ पे बी से ए में जो बैक बियरिंग होगा वो ए पे देखेंगे तो ए पे क्या एंगल बनेगा, थीटा 1 बनेगा, तो ये थीटा 1 यहाँ पे बैक बियरिंग हो जाएगा बी से ए के लिए। अब ये दोनों को कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो इन लोग का रिलेशन होता है back bearing is equal to fore bearing plus minus 180। अगर हमारा फोर बियरिंग 180 से कम है तो फिर यहाँ पे पॉजिटिव साइन लेके सॉल्व करेंगे, अगर 180 से ज़्यादा है तो यहाँ पे नेगेटिव साइन लेके सॉल्व करेंगे। यहाँ पे एक न्यूमेरिकल पूछा जाता है SSC वगैरह में कि जैसे fore bearing of a line अगर हमको गिवन है जो कि किस टाइप का है, क्वाड्रेंटल बियरिंग है, तो back bearing of the line क्या होगा। तो इस केसेस में हम इसको कैसे फाइंड आउट करते हैं, तो इसमें जैसे कि फॉर एग्जांपल आप ले लीजिए, फोर बियरिंग हमारा कितना है, साउथ 30 डिग्री ईस्ट है, तो हमको बैक बियरिंग पूछ दिया कितना हो जाएगा। तो इस केस में हम जैसे नॉर्थ को साउथ से रिप्लेस कर देते हैं और साउथ को नॉर्थ से और ईस्ट को वेस्ट से और वेस्ट को ईस्ट से। तो वैसे ही यहाँ पे पूछ क्या दिया है कि साउथ 30 डिग्री ईस्ट, तो साउथ को हम किससे रिप्लेस कर देंगे, नॉर्थ से, और ईस्ट को हम वेस्ट से रिप्लेस कर देंगे। तो यहाँ पे क्या दे देगा, बैक बेयरिंग दे देगा और एंगल जो होगा सेम होगा। तो ये डायरेक्ट इस तरह से इसको कैलकुलेट किया जाता है, आप याद रखिएगा, इसका क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके बाद यहाँ पे इंक्लूडेड एंगल, तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जो एंगल फॉर्म होता है from previous line to next line, ठीक है, पहले वाले लाइन से बाद वाले लाइन के बीच क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जो एंगल होगा वो इंक्लूडेड एंगल होगा। अगर हमारा यहाँ पे क्या हो रहा है कि फॉरवर्ड जो यहाँ पे हम जा रहे हैं, ठीक है, फॉरवर्ड यहाँ पे जा रहे हैं तो direction of progress of work जो है फॉरवर्ड है या फिर क्लॉकवाइज ट्रेवर्स बन रहा है, तो क्या होगा, तो ये क्या है हमारा, ये हमारा प्रीवियस लाइन है, मतलब फर्स्ट लाइन है, ये हमारा सेकंड लाइन है, तो इन दोनों के बीच में from previous line to next line जो एंगल बन रहा है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो ये एक्सटीरियर एंगल जो यहाँ पे देख सकते हैं आप बनेगा। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे इंक्लूडेड एंगल बन जाएगा। तो जब एक्सटीरियर एंगल होता है तो sum of external included angle का ये जो फॉर्मूला है आप याद रखिएगा, ये यूज में आता है। तो एक्सटीरियर में यहाँ पे प्लस साइन हो जाता है 2n + 4 into 90, और बैकवर्ड जब यहाँ पे हम कर रहे हैं तो ये मतलब कि यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज ट्रेवर्स है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो फिर इसमें क्या बनेगा कि इसमें हमारा जो इंक्लूडेड एंगल होगा इंटीरियर के साइड बनेगा, क्योंकि ये फर्स्ट लाइन है, ये सेकंड लाइन है। हमने अब देखा कि इंक्लूडेड एंगल क्या होता है कि previous line to next line, जब क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हम एंगल मेजर करते हैं तो प्रीवियस लाइन ये हो जाएगा, नेक्स्ट लाइन ये हो जाएगा जो हमारा सेकंड लाइन है, तो इसके यहाँ पे जो एंगल बनेगा ये हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे इंक्लूडेड एंगल जो कि एक इंटीरियर टाइप का है, तो सम ऑफ इंटीरियर एंगल इसमें क्या हो जाएगा 2n - 4 into 90 हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए कि ये वाला भी केस एक होता है, यहाँ पे क्या है कि ये जो थीटा 1 है हमारा क्या है, फोर बियरिंग है लाइन 1 का, और ये जो नेक्स्ट लाइन यानी कि 2 का जो यहाँ पे फोर बियरिंग है, यहाँ पे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे थीटा 2 दिया हुआ है, और थीटा 3 जो है क्या है, बैक बियरिंग है, ये प्रीवियस लाइन का बैक बियरिंग है। तो इंक्लूडेड एंगल क्या हो जाता है यहाँ पे, back bearing of next line, back bearing of next line मतलब कि यहाँ पे theta 2 minus fore bearing of next line यहाँ पे देखेंगे जो कि थीटा 2 है, minus back bearing of previous line, previous line का जो है बैक बियरिंग कितना है थीटा 3, तो ये क्या है एंगल बी देगा। तो ये कैसा आएगा, एक नेगेटिव टाइप का एंगल आ रहा है, ठीक है, यहाँ पे देख भी सकते हैं। तो अगर हमारा एंगल इंक्लूडेड एंगल नेगेटिव है तो फिर हम इसको क्या करेंगे, 360 क्या करेंगे यहाँ पे प्लस करेंगे, ठीक है, अगर हमारा इंक्लूडेड एंगल नेगेटिव आ रहा है तो। सिमिलरली इसको अगर हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो back bearing of next line निकालने के लिए कैसे निकालेंगे, included angle plus back bearing of previous line हो जाएगा यहाँ से। तो अगर ये जो है back bearing of next line वो 360 से ज़्यादा आ जा रहा है तो इसमें फिर 360 माइनस कर देंगे हम। इस ये जो यूज़ है आपका न्यूमेरिकल सॉल्व करने में होगा, ठीक है।
उसके बाद देखिए यहाँ पे कि Magnetic Field लाइन क्या होता है, जो Magnetic North और मैग्नेटिक साउथ को ज्वाइन करता है, Magnetic Field लाइन है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं कि जो भी नीडल है उसको ड्रॉप करते हैं, तो उसका जो मैग्नेटिक जो नीडल है, ठीक है, उसका जो एंगल होता है with respect to earth surface, उसको हम क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ डीप बोलते हैं, ठीक है। ये जो वर्टिकल एंगल यहाँ पे होता है, ठीक है, एंगल ऑफ डीप एक वर्टिकल एंगल है जो कि मैग्नेटिक नीडल और अर्थ सरफेस के बीच में हम निकालते हैं, मैग्नेटिक नीडल या फिर मैग्नेटिक फोर्स बोल सकते हैं। तो इसमें क्या पूछता है आपको कि इसका जो वैल्यू है वो क्या होगा अलग अलग प्लेसेस पे। इक्वेटर पे 0 होता है और पोल में 90 डिग्री होता है। इसको आप ध्यान रख लीजिए, क्योंकि इसको कैसे याद रखेंगे, P for pole, P से परपेंडिकुलर, तो फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा पोल में, इक्वेटर पे 0 हो जाएगा। अब यहाँ पे दो टर्म होते हैं, एक होता है आइसोक्लिनिक और एक होता है अक्लिनिक, ठीक है। आइसो मतलब कि क्या होता है, सेम, तो सेम जहाँ पे डीप होगा उसको हम क्या बोलेंगे, आइसोक्लिनिक बोलेंगे। और अक्लिनिक मतलब कि अ है तो फिर हट गया, मतलब जीरो डीप है, तो फिर यहाँ पे क्या होगा, अक्लिनिक में जीरो डीप। अब मैग्नेटिक इसी तरह से एक सेकेंड टर्म है Magnetic Declination. इसमें क्या होता है कि जो हमारा ट्रू मेरिडियन है और मैग्नेटिक मेरिडियन के बीच का जो एंगल रहता है वो हमारा क्या कहलाता है, Magnetic Declination कहलाता है। ये ट्रू मेरिडियन है और ये जो है हमारा मैग्नेटिक मेरिडियन है, ठीक है, मैग्नेटिक मेरिडियन है। तो इन दोनों के बीच का जो एंगल है वो डेल्टा है हमारा। तो डेल्टा क्या हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। देखिए अगर हमारा मैग्नेटिक मेरिडियन इस तरह से है तो ये वेस्ट के साइड झुक जाएगा, और मैग्नेटिक मेरिडियन इस टाइप से है तो हमारा ये ईस्ट की तरफ झुकेगा। तो अगर हमारा ईस्टवर्ड झुक रहा है तो इसको हम पॉजिटिव डिक्लिनेशन बोलेंगे, अगर ये वेस्ट तरफ झुक रहा है तो इसको नेगेटिव डेक्लिनेशन बोलेंगे। अब इन दोनों के बीच का रिलेशन क्या हो जाता है, true bearing is equal to magnetic bearing plus minus delta. इसका साइन कैसे देखेंगे, अगर वेस्ट तरफ है तो नेगेटिव लेंगे और ईस्ट तरफ है तो पॉजिटिव लेंगे। इसका यूज आपको न्यूमेरिकल में होगा। इसमें भी दो टर्म है, जैसे उसमें आइसोक्लिनिक और अक्लिनिक था, इसमें आइसोगोनिक है और अगोनिक है, ठीक है। इसमें दो, यहाँ पे Magnetic Declination होता है, दो टाइप का होता है, आइसोगोनिक लाइन होता है और अगोनिक लाइन होता है। आइसोगोनिक में क्या होता है, सेम डेक्लिनेशन होता है, और अगोनिक में यहाँ पे क्या होता है, जीरो डेक्लिनेशन होता है, ठीक है। अब Magnetic Declination जैसा कि हमने देखा था कि ये क्या होता है, टाइम के साथ वेरी करता है। तो ये चार टाइप का होता है। ये क्या होता है, सेक्युलर वेरिएशन एक होता है, एक होता है एन्युलर वेरिएशन, एक होता है ड्यूरेनल वेरिएशन और एक होता है इरेगुलर वेरिएशन। तो इसको आप इस तरह से ट्रिक से याद कर सकते हैं, SADI शादी से, सेक्युलर, एन्युलर, ड्यूरेनल और फिर इरेगुलर। तो सेक्युलर क्या होता है इसमें कि लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम पे क्या होता है, ये हमारा अकर होता है, और ये क्या करता है, साइन कर्व को फॉलो करता है, और कितने टाइम के बाद ये हैपन होता है, 300 साल में एक बार, ठीक है। और ये एनुअल वेरिएशन में क्या होता है कि वेरिएशन इन अ ईयर, एक साल में होता है। और ये क्यों होता है, क्योंकि Revolution of earth around the sun, इसके कारण होता है। ड्यूरेनल में क्या होता है, एक डे में होता है, और ये किसके कारण होता है, rotation of earth about its own axis. तो इसमें ड्यूरेनल में पूछ दिया जाता है कि जो कहाँ पे ज़्यादा होगा कहाँ पे कम होगा, तो ये क्या होता है, दिन में ज़्यादा होता है, रात में कम होता है, समर में ज़्यादा होगा, विंटर में कम होगा, पोल में ज़्यादा होगा और इक्वेटर में कम होगा। और ये हर ईयर टू ईयर चेंज होता रहता है, तो ये आप याद रख लीजिए कहाँ पे ज़्यादा होता है। और इरेगुलर वेरिएशन क्या होता है, मैग्नेटिक डिस्टर्बेंस के कारण होता है। किसके कारण ये हो सकता है, स्टॉर्म के कारण, वोल्केनिक के कारण, इरप्शन या फिर अर्थक्वेक। तो यहाँ पे हमने देखा Magnetic Declination में जो वेरिएशन होता है। अब यहाँ पे एक टर्म यूज होता है लोकल अट्रैक्शन। क्या होता है इसमें कि फोर बियरिंग अगर बैक और बैक बियरिंग है, इसके बीच का जो डिफरेंस है वो इक्वल टू 180 है, तो ये क्या है, फ्री फ्रॉम लोकल अट्रैक्शन है, वहाँ पे कोई लोकल अट्रैक्शन नहीं है। लेकिन इन लोग के बीच का डिफरेंस 180 डिग्री नहीं है, तो यहाँ पे लोकल अट्रैक्शन होगा, ठीक है। और ये लोकल अट्रैक्शन कैसे हो सकता है, किसी भी स्टेशन पे हो सकता है, किसी एक स्टेशन पे हो सकता है या फिर दोनों स्टेशन पे हो सकता है। तो इसका करेक्शन हम दो मेथड से करते हैं। एक क्या होता है, करेक्शन फॉर लोकल अट्रैक्शन हर एक स्टेशन पे करेंगे, और सेकंड क्या हो जाएगा, यहाँ पे मेथड होता है बाय इंक्लूडेड एंगल मेथड। तो फिर फर्स्ट जो मेथड होता है ये किसके लिए सुटेबल होता है, Open Traverse के लिए सुटेबल होता है, लेकिन ये क्लोज Traverse के लिए सुटेबल नहीं होता है। लेकिन इंक्लूडेड एंगल जो मेथड होता है ये क्लोज Traverse के लिए हमारा सुटेबल होता है, ठीक है। और यहाँ पे ये जो टॉपिक है खत्म होता है। अब देखिए कि जो कंपास हमने दो टाइप के पढ़ा था, प्रिज्मेटिक और सर्वेयर कंपास जो था क्वाड्रेंटल बियरिंग के हम यूज कर रहे थे, तो इन दोनों में कैसा क्या डिफरेंस होता है ये भी पूछ लिया जाता है एसएससी में। तो ये कैसा दिखता है, तो यहाँ पे जो साउथ पोल होता है, यहाँ पे इसका साउथ पोल से 0 डिग्री शुरू होता है, ठीक है, ना कि नॉर्थ से। ये आप याद रखिएगा, ये एक्सेप्शन टाइप का केस है। साउथ में इसका क्या होता है, 0 होता है। अब क्लॉकवाइज डायरेक्शन में क्या होता है, इंक्रीज होता है। तो यहाँ पे इंक्रीज हो रहा है तो यहाँ पे 90 होगा, यहाँ 180 होगा और यहाँ पे 270 होगा। तो आप यहाँ साउथ याद रखिएगा, 0 डिग्री होता है और ये क्लॉकवाइज में इंक्रीज होता है। और लेकिन सर्वेयर कंपास में क्या होता है, इसका कैसा बनता है, साउथ में और नॉर्थ में 0 0 रहता है, ईस्ट और वेस्ट में यहाँ 90 90 रहता है। और यहाँ पे भी एक्सेप्शन है, हम जनरली ईस्ट यहाँ पढ़ते हैं, वेस्ट यहाँ पढ़ते हैं, लेकिन सर्वेयर में क्या होता है ना, वेस्ट इधर होता है, ईस्ट इधर होता है, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। अब यहाँ पे जो मैग्नेटिक नीडल होता है ट्रू बियरिंग में, इसमें क्या होता है, ब्रॉड टाइप का जो नीडल होता है वो यूज करते हैं, लेकिन यहाँ पे सर्वेयर कंपास में यहाँ पे एज टाइप का नीडल हम यूज करते हैं। अब ग्रेजुएटेड रिंग में क्या डिफरेंसेस होता है, यहाँ पे जो ग्रेजुएटेड रिंग होता है वो डज not rotate, इसमें ग्रेजुएटेड जो रिंग होता है वो क्या होता है कि अटैच टू the needle होता है और does not rotate with line of sight होता है। लेकिन इसमें जो ग्रेजुएटेड रिंग होता है वो किससे अटैच होता है, बॉक्स से अटैच होता है और rotate with line of sight होता है, ठीक है। और इसमें जो ग्रेजुएशन जो रहते हैं इन्वर्टेड टाइप के रहते हैं, इसलिए इसको हम प्रिज्म की हेल्प से रीड करते हैं, लेकिन इसमें जो ग्रेजुएशन होते हैं वो इरेक्ट होते हैं, तो इसको हमको कोई प्रिज्म की नीड नहीं है।
अब रीडिंग जो सिस्टम होता है उसमें क्या होता है कि साइटिंग और रीडिंग क्या है साइमल्टेनियसली कर सकते हैं, लेकिन इसमें रीडिंग और साइटिंग साइमल्टेनियसली नहीं कर सकते। इसमें क्या होता है कि प्रिज्मेटिक में हम यहाँ पे ट्राइपॉड का यूज़ नहीं कर सकते हैं, हाथ में ही उठा सकते हैं, लेकिन इसके लिए क्या होता है ना, हमको ट्राइपॉड का ज़रूरत है ही है। इसमें जो वेन्स होते हैं वो क्या होते हैं कि eye vane consist of metallic vanes with large slit, लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि स्मॉल when होते हैं विथ स्मॉल स्लिट, ठीक है। और देखिए यहाँ पे लिस्ट काउंट दिया हुआ है, ये भी एग्जाम में पूछ दिया जाता है, टेस्ट वगैरह आप देंगे तो। प्रिज्मेटिक का लिस्ट काउंट 30 मिनट होता है, सर्वेयर का 15 मिनट होता है, ये आप याद रखिए। थियोडोलाइट का 20 सेकेंड या फिर 15 सेकेंड होता है, जनरली 20 सेकेंड ऑप्शन में होता है, तो ये लगाइए। लेवलिंग स्टाफ का जो लिस्ट काउंट है 5 mm का होता है, और कंपास सर्वे में लिमिट ऑफ एक्यूरेसी क्या होता है, 5 मिनट से ज़्यादा नहीं हो सकता, ठीक। तो यहाँ पे एसएससी में एक और क्वेश्चन पूछ देता है Magnetic Declination निकालने के लिए, तो आपको क्या दे देगा, यहाँ पे मैग्नेटिक बेरिंग दे देगा और बोल देगा कि सन में साउथर्न हेमिस्फीयर में बोल देगा, तो आपको उस केस में ट्रू बियरिंग पता होना चाहिए। तो साउथर्न में क्या होता है, 180 डिग्री ट्रू बियरिंग होता है और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में 360 डिग्री ट्रू बियरिंग होता है। तभी आप क्या कर सकते हैं, Magnetic Declination निकाल सकते हैं। तो इस तरह से ये हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है कंपास सर्वेइंग का। Thank you so much for watching this video.